नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Study4win में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बुद्धि के सिद्धांतों के विषय में। इससे पहले के वीडियोस में मैंने आप लोगों को बुद्धि की प्रमुख परिभाषाएं और उन परिभाषाओं को याद करने की एक बहुत ही मज़ेदार ट्रिक बताई थी। उसमें सभी इम्पॉर्टेंट परिभाषाएं हैं जिसको मैंने एक ट्रिक के माध्यम से आप लोगों को बताया था कि कैसे आप इस ट्रिक की सहायता से बहुत ही आसानी से इन सभी परिभाषाओं को याद कर सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो ना देखा हो तो पहले आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद मैंने दूसरे वीडियो में आपको डिस्कस किए थे बुद्धि के प्रकार, अलग-अलग जो मनोवैज्ञानिक हैं उनके अनुसार। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बुद्धि के सिद्धांतों के विषय में। बुद्धि के सिद्धांत में सबसे पहला आपका सिद्धांत आता है एक कारक सिद्धांत। इस सिद्धांत का प्रतिपादन विने ने सन 1911 में किया था। उन्होंने बुद्धि को एक खंडात्मक बताया था। इनकी मात्रा व्यक्ति में भिन्न-भिन्न होती है, इसको सामान्य बुद्धि कहा जाता है। यदि एक व्यक्ति किसी एक क्षेत्र में निपुण है तो वह अन्य क्षेत्रों में भी निपुण होगा। इस नियम के अनुसार अगर हम बात करें तो बात ये आती है कि मान लीजिए जैसे यहाँ पर इन्होंने न्यूटन का उदाहरण लिया है। न्यूटन के अकॉर्डिंग इन्होंने मतलब बोला है कि जैसे हम न्यूटन को ले लेते हैं तो न्यूटन अपनी बुद्धि का प्रयोग विज्ञान में ना करके अगर साहित्य के क्षेत्र में करते तो वो एक प्रसिद्ध साहित्यकार होते। इस नियम के हिसाब से ये है कि बुद्धि में कोई एक कारक होता है और उस कारक को हम जिस दिशा में लगा देंगे उसी दिशा में अच्छा कर पाएंगे, ऐसा ये सिद्धांत कहता है। तो इस सिद्धांत में से क्वेश्चन एक तो आपका ये बन जाता है कि इस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया, तो इस सिद्धांत का प्रतिपादन बिने ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें आपका बन जाता है कि किस सन में किया, तो इसमें आपका हो जाएगा 1911 में किया। फिर इसमें है कि इन्होंने बुद्धि को एक खंडात्मक बताया है, तो एक कारक सिद्धांत है इसलिए बुद्धि को एक खंडात्मक बताया गया है। इसकी मात्रा व्यक्ति में भिन्न-भिन्न होती है, क्योंकि आप देखते हैं कि हर व्यक्ति एक सा नहीं होता, कोई बहुत होशियार होता है, कोई थोड़ा सा कम अच्छा होता है पढ़ाई में या अन्य चीज़ों में, कोई संगीत में बहुत अच्छा होता है, कोई नहीं होता है। तो कि इसकी मात्रा जो है व्यक्ति में भिन्न-भिन्न होती है, इसको सामान्य बुद्धि कहा जाता है। ठीक, ये जो आपका एक कारक सिद्धांत होता है इसको सामान्य बुद्धि कहते हैं, जो कि हर मनुष्य में पाई जाती है। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होता जिसमें ये बुद्धि यानी कि सामान्य बुद्धि ना पाई जाए। यदि एक व्यक्ति किसी एक क्षेत्र में निपुण है तो वो अन्य क्षेत्रों में भी निपुण होगा, ऐसा एक खंड सिद्धांत कहता है।
मान लीजिए उनका कहने का है कि अगर आप कहीं प्रयोग अपना विज्ञान में करते हैं, मस्तिष्क का प्रयोग या बुद्धि का प्रयोग, अगर विज्ञान में ना करके आप साहित्य के क्षेत्र में कर दें, खेल के क्षेत्र में कर दें, संगीत के क्षेत्र में कर दें, तो आप उसी क्षेत्र में अच्छे हो जाएंगे। ये आपका एक कारक सिद्धांत कहता है। अगर हम इसे चित्र के माध्यम से समझें तो चित्र आपका इस तरीके का कुछ बनकर आता है। ठीक है, ये आपकी बुद्धि है और इसमें ये रहा आपका एक फैक्टर। ठीक, तो ये आपका हुआ एक कारक सिद्धांत। अब अगर हम बात करते हैं दूसरे कारक सिद्धांत की, तो दूसरे कारक के लिए हम बात करेंगे द्विकारक सिद्धांत की। द्विकारक सिद्धांत एक ऐसा सिद्धांत है जिसको दिया है स्पीयरमैन ने। किसने दिया है? स्पीयरमैन ने दिया है। और ये कब दिया है? 1904 में दिया है। ठीक है, इसको कहेंगे Two factor theory यानी द्विकारक सिद्धांत। इसमें इन्होंने दो चीज़ें बताई हैं, जनरल और स्पेसिफिक। जनरल यानी कि आपकी सामान्य बुद्धि जो आपकी एक कारक सिद्धांत में होती थी वही, दूसरी है आपकी स्पेसिफिक जो स्पेशल होती है, जो कुछ ही लोगों में पाई जाती है। यानी आप इसे चित्र माध्यम से देख सकते हैं कि चित्र में दिया हुआ है जनरल, तो आपका जनरल जो है वो हर एक व्यक्ति में पाया जाता है। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है मैंने बताया कि जिसमें जनरल बुद्धि ना होती हो। तो जनरल फैक्टर तो आपका हर एक व्यक्ति में पाया जाता है। उसके बाद बात आती है स्पेसिफिक की। ठीक, तो ये रहा आपका स्पेसिफिक। स्पेसिफिक में क्या है? स्पेसिफिक कुछ ही लोगों में पाई जाती है, इसीलिए इसका नाम स्पेसिफिक है, क्योंकि वो स्पेशल पर्सन्स में पाई जाती है। देख लेते हैं ये सिद्धांत क्या है। इसके अनुसार बुद्धि दो कारकों का योग होती है, पहली सामान्य मानसिक योग्यता है यानी जी और दूसरी विशिष्ट मानसिक योग्यता यानी एस। सामान्य योग्यता व्यक्ति के सभी कार्यों में मदद करती है, यह सभी में पाई जाती है, और विशिष्ट मानसिक योग्यता उसी कार्य में मदद करती है जिसके लिए वह व्यक्ति है। यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि सामान्य योग्यता तो सब में होती है, लेकिन बात करी जाए विशिष्ट योग्यता की, तो मान लीजिए जो संगीतकार है उसकी बुद्धि संगीत में ही उसकी हेल्प करेगी, जो साहित्यकार है उसकी बुद्धि साहित्य में ही उसकी हेल्प करेगी, जो कवि है उसकी बुद्धि कवि कवि कविता करने में ही उसकी हेल्प करेगी। तो इस तरीके से हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो आपका स्पेसिफिक फैक्टर होता है, जो स्पेशल फैक्टर होता है, वो आपका उसी विशिष्ट कार्य में मदद करता है जिस कार्य के लिए वह व्यक्ति है या जिस कार्य के लिए उस व्यक्ति की बुद्धि है। तो इस तरीके से आपका ये होता है द्विकारक सिद्धांत। इसके अनुसार जो बुद्धि होती है वो दो कारकों का योग होती है, एक तो जनरल और दूसरा स्पेसिफिक। तो इसको जीएस सिद्धांत भी कहते हैं। ठीक है, जनरल और स्पेसिफिक थ्योरी या जनरल स्पेसिफिक फैक्टर्स पाए जाते हैं बुद्धि में इस सिद्धांत के अनुसार।
अगला सिद्धांत है आपका इसी के हिसाब से त्रिकारक सिद्धांत। ये भी आपका स्पीयरमैन ने ही दिया था। इन्होंने सिर्फ अपने इस सिद्धांत में इस चीज़ को और ऐड कर दिया कि जी और एस फैक्टर तो होते ही हैं, इसके अलावा भाषा का ज्ञान भी आवश्यक होता है। तो अगर हम जी और एस फैक्टर के साथ भाषा को अगर ऐड कर दें तो वहाँ पर बन जाता है त्रिकारक सिद्धांत। नेक्स्ट सिद्धांत की बात अगर की जाए तो अगला आता है आपका बहुकारक सिद्धांत। ये दिया था थॉर्नडाइक ने और दिया था 1926 में। ये जो सिद्धांत किसने दिया, ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। आप लोगों ने भी कई परीक्षाओं में देखा होगा कि बहुकारक सिद्धांत किसने दिया, एक कारक सिद्धांत किसने दिया, बहुबुद्धि सिद्धांत किसने दिया। इस तरीके के कई सिद्धांत होते हैं जो पूछे जाते हैं कि किसने दिए, और साथ ही साथ ये भी पूछा जाता है कि कब दिए। तो ये आप ज़रूर अच्छे से इसको याद कर लें कि बहुकारक सिद्धांत आपका है जो वो थॉर्नडाइक ने दिया है, और ये दिया कब है, 1926 ईस्वी में दिया है। इसको आप ज़रूर याद कर लीजिए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी सिद्धांत है, क्योंकि एक कारक द्विकारक तो कई बार नहीं भी पूछे जाते हैं, लेकिन बहुकारक से कई बार क्वेश्चन आता है, तो इसको आप अच्छे से याद कर लीजिए। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और हाँ, चैनल पर पहली बार आए हैं और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और और भी वीडियोज़ जाकर देखिए, क्योंकि आपके लिए यहाँ पर बहुत ही अच्छे अच्छे और बहुत ही बेनिफिशियल वीडियोज़ हैं जो आपको आपके हर एक एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा मदद करने वाले हैं। तो प्लीज़ एक बार आप वीडियोज़ ज़रूर देखिए। तो चलिए देख लेते हैं सिद्धांत क्या है। इस सिद्धांत के अनुसार बुद्धि अनेक कारकों का मिश्रण है जिसमें कई योग्यताएँ समाहित होती हैं। जैसा कि आप यहाँ पे चित्र पर देख पा रहे हैं कि ये बुद्धि है और इसमें इन्होंने कई कई सारी योग्यताएं दी हुई हैं, ठीक है ना। इसमें कहने का मतलब ये है कि बुद्धि में सिर्फ एक, दो या तीन कारक नहीं होते हैं, बुद्धि में कई सारे कारक होते हैं, कई सारी योग्यताएं समाहित होती हैं। व्यक्ति की किसी भी बौद्धिक क्रिया में विभिन्न कारक मिलकर काम करते हैं, यानी कि अगर व्यक्ति कोई और काम कर रहा होता है तो उस समय उसका कोई एक फैक्टर उसकी हेल्प करता है, जब वो दूसरे तरह का काम करने लगता है तो दूसरा फैक्टर उसकी हेल्प करता है, जब वो तीसरी तरीके का काम करता है तो तीसरा फैक्टर उसकी हेल्प करता है। तो बुद्धि में जो अलग-अलग फैक्टर्स होते हैं वो अलग-अलग काम में उसकी मदद करते हैं। इसे हम ऐसे उदाहरण से समझ सकते हैं। मान लीजिए जब एक व्यक्ति खाना बना रहा होता है तो उस समय उसके खाना बनाने की क्षमता जो है वो उसकी हेल्प कर रही होती है। जब वो गाड़ी चला रहा होता है तो उसकी जो, जो उसने ड्राइविंग करना सीखा है वो चीज़ उसकी हेल्प करती है। जब वो गाना गा रहा है तो संगीत की उसकी जो क्षमता है वो उसकी हेल्प करती है। तो इस तरीके से कई सारी जो उसमें क्षमताएं होती हैं या कई सारे उसके कारक होते हैं बुद्धि के, वो उसको अलग-अलग प्रकार के कार्यों में उसकी अलग-अलग तरीके से मदद करते हैं। यही थॉर्नडाइक ने अपने इस नियम में या इस सिद्धांत में बताया। थॉर्नडाइक ने कुछ सामान्य तत्वों के अलावा मूल तत्व भी बताए।
कुछ तो उन्होंने सामान्य तत्व बताए, जैसे कि हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि सामान्य तत्व ये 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 होते हैं। उसके अलावा उन्होंने कुछ मूल तत्व भी बताए, जैसे आंकिक योग्यता, शाब्दिक योग्यता, तर्क योग्यता, दिशा योग्यता, स्मरण शक्ति, भाषण योग्यता। यानी ये ऐसी योग्यताएं हैं जो हर एक व्यक्ति की मूल तत्व हैं। आंकिक योग्यता, अंकों को हल करना, जो आपके मैथमेटिक्स की प्रॉब्लम्स होती हैं उनको सॉल्व करने की योग्यता होना। शाब्दिक योग्यता, आप देखते हैं कि कुछ लोग बात बोलने में बहुत अच्छे शब्दों का प्रयोग करते हैं और कुछ लोग वही बात बोलने में उतने अच्छे शब्द प्रयोग नहीं कर पाते, तो उनका शब्दकोश इतना अच्छा होता है कि उनमें क्या पाई जाती है, शाब्दिक योग्यता। तर्क योग्यता, किसी चीज़ पे तर्क करना, किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा डीपली समझना, उसके हर पहलू को जांचना। दिशा योग्यता, दिशा, कई सारे लोग बहुत जल्दी, जैसे आप देखते हैं कि कहीं एक बार गए और उन्हें पूरा रास्ता याद हो गया कि इस दिशा से जाना है, इस दिशा से जाना है, लेकिन कई लोग कई बार जाते हैं और इतना नहीं समझ पाते हैं। तो ये है दिशा योग्यता। स्मरण शक्ति, इसको तो आप बहुत अच्छे से समझते होंगे कि मेमोरी किसी की अच्छी होती है, किसी की उतनी अच्छी नहीं होती, थोड़ा वीक होती है। भाषण योग्यता, कई लोग बहुत अच्छा भाषण दे सकते हैं, कई लोग स्टेज पर पहुंचने से ही डरते हैं, या समाज में भी कुछ लोग बहुत अच्छी बातें करते हैं और कुछ लोग अपनी बात को दूसरों के सामने रखने से थोड़ा सा डरते हैं या शर्माते हैं या झिझक महसूस करते हैं। तो भाषण योग्यता भी हर किसी में नहीं पाई जाती। तो ये कुछ उन्होंने मूल तत्व भी इसके साथ-साथ बताए। इसके अलावा कुछ और भी मूल तत्वों को थॉर्नडाइक ने स्वीकार किया। इसके अलावा भी ये मैंने कुछ यहाँ पर लिए हुए हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे जो हैं मूल तत्व उनको थॉर्नडाइक ने स्वीकार किया। इसे थॉर्नडाइक के संबंधवाद के नाम से भी जाना जाता है। जो आपका बहुकारक सिद्धांत है इसको संबंधवाद के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछा जाता है कि संबंधवाद का सिद्धांत किसने दिया, क्योंकि अक्सर जो स्टूडेंट्स हैं वो बहुकारक सिद्धांत तो याद करके जाते हैं कि थॉर्नडाइक ने दिया, 1926 में दिया, लेकिन ये याद करके नहीं जाते हैं कि बहुकारक सिद्धांत को ही हम संबंधवाद का सिद्धांत कहते हैं। तो ये चीज़ आप लोग ज़रूर अच्छे से इसको दिमाग में रख लें कि बहुकारक सिद्धांत को ही संबंधवाद के सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। तो ये देखिए, इसीलिए मैंने यहाँ पर इसमें इम्पॉर्टेंट भी लगा कर रखा है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये और कई बार पूछा जाता है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर इम्पॉर्टेंट लिख दिया है। तो आप लोग इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा कि संबंधवाद का सिद्धांत किसने दिया, तो आपका तुरंत टिक होना चाहिए थॉर्नडाइक ने दिया। तो ये आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो मैंने आप लोगों के लिए लिए हुए थे, कुछ इंपॉर्टेंट इस थ्योरी से बनने वाले क्वेश्चंस कि इस थ्योरी से क्या-क्या क्वेश्चंस बनते हैं और ये, ये जो थ्योरी है, सिद्धांत है, इनसे अक्सर क्वेश्चन आते हैं, तो यही क्वेश्चंस इनसे बनते हैं। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। इसके आगे भी और भी अभी सिद्धांत बाकी हैं जिसे हम अगले वीडियो में कवर करेंगे, तो प्लीज़ उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप हमारा स्पेशल ग्रुप CTET का जो चल रहा है उसे ज्वाइन कर सकते हैं और उसके लिए हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है 9496369356, उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो अगर किसी भी तरीके की प्रॉब्लम हो तो आप इस पे आके हमसे बात कर सकते हैं और हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ हमारा जो Facebook ग्रुप है उसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए, जिसकी कोई भी फीस नहीं है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में अपने टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।